Good morning kids, welcome to Fun and Learn School. I hope you all are doing good. कल हमने क्या सीखा था बच्चों? कल हमने सीखा था स्वर अ, और आज हम क्या सीखेंगे? आज हम सीखेंगे स्वर आ। क्या सीखेंगे हम लोग? आज हम सीखेंगे स्वर आ। जैसे कि कल हमने हमारी वर्कशीट का प्रिंटआउट लेके किया था, आज भी हमें हमारी वर्कशीट का प्रिंटआउट लेके ही वर्कशीट कंप्लीट करनी है। ओके, तो चलो देखते हैं आज हम क्या सीखेंगे। तो बच्चों, आज हम सीख रहे हैं स्वर आ। तो अभी हमें स्वर आ को लिखना है, पर इससे पहले आपको अपनी पेंसिल आपके फर्स्ट फिंगर में और थंब फिंगर में पकड़ना है। And then let us start. So first one what it is, स्वर आ। स्वर आ। तो हमें स्वर आ कैसे लिखना है? फर्स्ट हमें small curve, then one more small curve, sleeping line, standing line, one more standing line and then a sleeping line. स्वर आ, स्वर आ, curve, then one more curve, sleeping line, standing line, standing line and then again sleeping line. So this is swara A. Curve, then one more curve, sleeping line, standing line, one more standing line and then sleeping line. This is swara A. So what we are learning? We are learning swara A. इसी तरह आपको स्वर आ कंप्लीट करना है आपकी वर्कशीट में। आप वर्कशीट का प्रिंटआउट ले सकते हो और वर्कशीट कंप्लीट कर सकते हो। Okay kids, then come down. Down भी स्वर आ ही है, आपको रिपीट करना है और स्वर आ कंप्लीट करना है। क्या है ये? स्वर आ। पहले curve, then one more curve, sleeping line, standing line, one more standing line, then sleeping line. स्वर आ। क्या सीख रहे हैं हम लोग? स्वर आ। इसे आपको आपकी वर्कशीट में कंप्लीट करना है। इससे पहले हमारा टेक्स्ट बुक में हो गया है, बट हम अभी सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं। ओके, तो ये है हमारी स्वर आ की वर्कशीट। तो आपको कहाँ पे कंप्लीट करना है बच्चों? आपको कंप्लीट करना है आपकी वर्कशीट में। ओके, मैं पीडीएफ भी भेज रही हूँ, आप पीडीएफ रेफर करके प्रिंट आउट ले सकते हो। Okay kids, till then bye, take care.